Coronavirus को खत्म करने के लिए दुनिया भर के ज़्यादातर वैज्ञानिकों का मानना है कि एकमात्र उपाय Vaccine है। ऐसे में कई देश कोरोना के खिलाफ Vaccine बना रहे हैं और उसका निरीक्षण कर रहे हैं। इस कड़ी में बहुत बड़ी खुशखबरी आई है कि अमेरिका में कोरोना की Vaccine बनकर तैयार हो गई है। अमेरिकन वैज्ञानिकों का दावा है कि Coronavirus के संक्रमण को मजबूती से रोकने में उनकी Vaccine क्षमतावान है। दरअसल दुनिया भर के वैज्ञानिक इस महामारी की दवा खोज रहे हैं, लेकिन अमेरिका दावा कर रहा है कि उसने इस बीमारी से लड़ने के लिए प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने वाला Vaccine बना लिया है। बताया जा रहा है कि इस Vaccine को अमेरिका के University of Pittsburgh School of Medicine के वैज्ञानिकों ने डेवलप किया है। वहां के वैज्ञानिकों ने बताया कि वे बाकी देशों की तुलना में सबसे पहले COVID 19 Coronavirus की Vaccine विकसित कर चुके हैं। वैज्ञानिकों की माने तो उनकी Vaccine सार्स और मर्स के Coronavirus को आधार बनाकर तैयार की गई है। कहा जा रहा है कि ये दोनों सार्स और मर्स के virus नए वाले Coronavirus यानी COVID 19 से बहुत हद तक मिलते जुलते हैं। सार्स और मर्स और COVID 19 के स्पाइस प्रोटीन को खत्म करना बहुत ज़रूरी है, जिसकी वजह से ही रोगी virus से बच सकता है। इस बारे में Pittsburgh School of Medicine की एसोसिएट प्रोफेसर आंद्रिया गम्बोट्टो ने जानकारी देते हुए बताया कि हमने ये पता लगा लिया है कि virus को कैसे मारना है। Virus को खत्म करने के लिए हमने अपनी Vaccine को चूहे पर टेस्ट करके देखा, जिसके परिणाम बेहद पॉजिटिव थे। जल्द ही इस Vaccine का निरीक्षण इंसानों पर किया जाएगा। प्रोफेसर आंद्रिया गम्बोट्टो ने बताया कि इस Vaccine का नाम पिटगोवैक रखा गया है। इस Vaccine ने चूहे के शरीर में ऐसे antibodies पैदा किए जो Coronavirus को रोकने में कारगर साबित हुए। आंद्रिया के मुताबिक कोरोना को रोकने के लिए जितनी antibodies की ज़रूरत शरीर को होती है, उतनी पिटगोवैक Vaccine पूरी कर रहा है। इस Vaccine का इंसानों पर ट्रायल भी जल्द शुरू होने की संभावना है। यह Vaccine इंजेक्शन जैसी नहीं है, यह एक चौकोर पैच जैसी है जो शरीर के किसी भी स्थान पर चिपका दी जाती है। इस पैच का आकार उंगली के टिप जैसा है। इस पैच में 400 से ज़्यादा छोटी-छोटी सुइयां हैं जो शक्कर से बनाई गई हैं। इसी पैच के जरिए उसमें मौजूद दवा को शरीर के अंदर पहुंचाया जाता है। वैसे अभी तक इस Vaccine को लेकर ये नहीं बताया गया कि इसका असर कितनी देर तक रहेगा। आपको बता दें कि पूरी दुनिया में कोरोना की चपेट में आने से अब तक सैंतालीस हजार से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं 10 लाख लोग virus से संक्रमित भी हैं। Media Darbar की खास रिपोर्ट।